Welcome back traders. आज हम इस वीडियो में web socket using Shoonya API के बारे में स्टडी करेंगे। सो, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने ये Shoonya api का गिटहब का पेज ओपन किया है Python एसडीके, और यहाँ पे आप जाके देख सकते हो web socket API. सो यहाँ पे आप सिंपली हम क्लिक करेंगे स्टार्ट web socket और ये इसकी सिंटेक्स है। ओके, सो हम नॉर्मली सिंटेक्स को देखेंगे, बट अगर आपको इसका एग्जांपल देखना है तो एग्जांपल में मार्केट फंक्शन में आप जाके यहाँ पे security subscribe to live feed, okay, अगर किसी भी स्टॉक का अगर आपको एलटीपी चाहिए तो आप web Socket से आप फाइंड कर सकते हो और वो आपको सब्सक्राइब करना है वो टोकन को और वो आपको कंटिन्यूस एलटीपी आपको देगा। तो वो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सिंटेक्स है। पहला एक फंक्शन है API start web socket, जिसमें आपको तीन आर्ग्यूमेंट देनी है। ऑर्डर अपडेट अगर आपको चाहिए तो, मतलब कि कोई ऑर्डर प्लेस हुआ जो आपका लिमिट है या फिर आ, कोई भी स्टॉप लॉस लिमिट ऑर्डर है वो अगर वो ऑर्डर प्लेस हुआ उसका अपडेट आपको यहाँ पे मिलेगा web Socket से। सो नॉर्मली ये फंक्शन हम नहीं लिखेंगे। दूसरा है कॉल बैक फंक्शन और सॉकेट ओपन। तो जब ओपन होगा तो आपको कैसे पता चलेगा कि सॉकेट ओपन है, इसके लिए हम ये फंक्शन लिखेंगे open call back. So simply यहाँ पे लिखा है फंक्शन ओपन कॉल बैक, वो क्या करेगा, फीड टोकन को क्या करेगा, ट्रू करेगा। ठीक है, सो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही आ, आपका टोकन मतलब कि आपका फीड टोकन ट्रू हुआ वो वाइल लूप के बाहर आ जाएगा। तब तक ये वाइल लूप में रहेगा जब तक कि आपका सॉकेट ओपन नहीं होता। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो हमने एक सिंबल में सब्सक्राइब किया जिसका टोकन है N S C dash thirteen. Okay, आप यहाँ पे देख सकते हो अगर आपको मल्टीपल टोकन सब्सक्राइब करना है तो आप यहाँ पे लिस्ट पास पास कर सकते हो जिसमें आपका मल्टीपल टोकन होगा। ओके, और ये आपका ऑर्डर अपडेट फंक्शन है जो जो नॉर्मली हम अगर आपको सॉकेट थ्रू आपको ऑर्डर अपडेट चाहिए तो आप यहाँ पे वो फंक्शन लिख सकते हो। सो ये सिंपली ये एट टू टेन लाइन का कोड है जो आपको एलटीपी देगा। ठीक है, सो लेट्स सी वो फंक्शनलिटी क्या प्रोवाइड करता है। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो कौन कौन सी वैल्यू अगर आप आ, वो रिटर्न करेगा तो आप यहाँ पे देख सकते हो जैसे ही आपको सब्सक्राइब होगा अगर आपको ये लिस्ट ऑफ इंस्ट्रूमेंट प्रोवाइड करेगा, अगर टी इक्वल टू टिक्के है, ठीक है, सो ईच इंस्ट्रूमेंट के लिए वो सब्सक्रिप्शन पे वो ये फील्ड सेल शेयर करेगा। उसके बाद अगर T equal to T F है तो वो क्या रिटर्न करेगा, जो वैल्यू चेंज हो रही है वो आप यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, सो ये आपका ये सब बहुत सारी वैल्यू रिटर्न कर रहा है, A P L H L P T I. ठीक है, सो वो पूरी इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, आप देख सकते हो U I D, user I D, ठीक है, क्वान्टिटी कितनी है, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आप स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे जाके आप रीड कर सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पे एक्नॉलेजमेंट में कौन कौन सी वैल्यू आएगी। सो लेट्स सी, टी आपका क्या होगा, टी के या फिर टी एफ, ई मतलब कि एक्सचेंज नेम, टी के मतलब कि आपका टोकन होगा, ठीक है, लॉट साइज।
लास्ट ट्रेडेड प्राइस ये इंपॉर्टेंट है, वॉल्यूम इंपॉर्टेंट है, okay, open high low close, ठीक है। सो नॉर्मली ये आपका आ, वो वो ऑन द स्पॉट पे वो आपको ओपन हाई लो क्लोज देगा। Average traded price, open interest अगर आपको चाहिए तो, और ये थोड़ा सा आपको डेप्थ भी मिलेगा, best buy quantity, best buy price, best sell quantity और बेस्ट सेल प्राइस, ठीक है। सो बहुत सारी वैल्यू है जो आप यहाँ पे देख सकते हो, इन डिटेल्स में आप स्टडी कर सकते हो, आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप चेंज भी कर सकते हो। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो ये डेफ्ट है, डिक के मतलब कि डेफ्ट एक्नॉलेजमेंट। ओके, सो एक एग्जांपल देखते हैं। ओके, यहाँ पे सिंपली सो एक एग्जांपल देखते हैं। आप सिंपली यहाँ पे आप देख आप देख सकते हो ये आपका लॉगिन फंक्शन है, ठीक है, और ये हमारा टोकन है जो हमने डिस्कस किया था, ठीक है। सो वही सेम फंक्शन है, मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया। अब यहाँ से मैंने क्या किया है, आपने हमने जो कोड देखा, ओके, सो इनिशियलाइज मैंने दो वेरिएबल किए हैं, open in equal to false और ये जेसन स्ट्रक्चर डिक्शनरी है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने एक फंक्शन बनाया है जिसमें हम क्या पास करेंगे का एपीआई का ऑब्जेक्ट, मतलब कि शून्य ऑब्जेक्ट और आपका सिंबल, ये लिस्ट भी हो सकता है और इंडिविजुअल इंडिविजुअल एलिमेंट भी हो सकता है। ओके, और ये सेम फंक्शन है जो हमने डिस्कस किया। ओके, बस मैंने इसको एक फंक्शन में लिखा है स्टार्ट फीड। ओके, अब आपको जितने भी अगर एट ए टाइम अगर आपको फाइव सिंबल में सब्सक्राइब करना है तो आप यहाँ पे लिस्ट पास कर सकते हो दूसरी आर्ग्यूमेंट। ओके, बट अगर आपका एक ही सिंबल है, ठीक है, और उस उसके बाद आपको वापस सब्सक्राइब करना है तो वो भी हम कैसे सब्सक्राइब करते हैं वो देखेंगे। बट यहाँ पे मैंने सिंपली क्या किया है, एवरी टाइम ये फंक्शन कॉल होगा जब आपका टिक डेटा आएगा, और वो मैंने वो मैसेज को मैंने यहाँ पे प्रिंट करवाया है, ठीक है। और ये ऑर्डर अपडेट का है। ओके, सो नॉर्मली आप इसको इग्नोर कर सकते हैं अगर आपको करना हो तो। ये आपका कॉलबैक फंक्शन है जो हमने डिस्कस किया, ओपन कॉलबैक। ये आपका क्या है, एपीआई web socket को स्टार्ट करेगा। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हो फीड अंडरस्कोर अपडेट ये फंक्शन का नाम है पूरा। ओके, आप callback function event handler feed underscore update ये आपका कॉलबैक फंक्शन है। ये आपका ओपन का कॉलबैक फंक्शन है, ओपन अंडरस्कोर कॉलबैक, ठीक है। और ये आपका event underscore handler underscore order underscore update, अगर कोई ऑर्डर अपडेट होगा तो ये फंक्शन कॉल होगा एवरी टाइम। ओके, और लास्ट में क्या कर रहे हैं, जैसे ही सॉकेट ओपन हो हम क्या टेक्स्ट को ये सब्सक्राइब कर रहे हैं, मतलब कि यहाँ पे जो सिंबल होगा वो। ओके, यहाँ से आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूशन स्टार्ट होगा। लॉगिन किया, ठीक है, सारे टोकन मैंने डाउनलोड किए, आपको पता है हमने ये पूरा स्टडी किया है अब तक। मैंने अभी एज ऑफ नाउ एक ही सिंबल में सब्सक्राइब किया है। ओके, बैंक निफ्टी की फोर्टी थ्री थाउजेंड की पुट, उसका मैंने टोकन फैच किया है get N F O token info से।
ओके, फिर मैंने इसको ऐड किया है एन एस सी डैश, क्योंकि सारे अगर एन एफ ओ है, सॉरी यहाँ पे क्या आएगा एन एफ ओ, अगर एन एफ, आपके सिंबल एन एफ ओ है तो एन एफ ओ ऐड कर सकते हो, अगर आपकी इक्विटी है तो एन एस सी आएगी। और वो सिंबल को मैंने यहाँ पे प्रिंट करके उसको मैंने यहाँ पे सब्सक्राइब किया है। अब हम जब सब्सक्राइब कर रहे हो, ठीक है, तो ये फंक्शन को हम कॉल कर रहे हो, कौन से फंक्शन को, पहले देखो आप यहाँ पे start underscore N S C twenty six thousand, ठीक है, सो ये पहला मैं कॉल कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद वो फंक्शन को आपको कॉल नहीं करना, क्यों? क्योंकि अगर आपको यहाँ पे देखो फाइव सिंबल में सब्सक्राइब करना है तो आप सेपरेटेड बाय कॉमा करके फाइव सिंबल आप लिख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे उसको मैंने एज ए लिस्ट पास किया है। बट अगर आप एज्यूम कीजिए कि आपकी सिचुएशन है जहाँ पे आपने पहले बैंक निफ्टी में सब्सक्राइब किया, ठीक है, सो ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड को मुझे एल टी पी चाहिए बैंक निफ्टी या फिर निफ्टी की, तो मैंने यहाँ पे सब्सक्राइब किया है। फिर उसके बाद आप हाफ एन आवर के बाद सपोज आपकी कोई कंडीशन सेटिस्फाई हुई और ऑप्शन बाय करना है तो मुझे ऑप्शन का टोकन चाहिए, वो मैंने ऑप्शन का टोकन यहाँ पे फैच किया। अब मुझे ऑप्शन की एल टी पी चाहिए Web Socket से, सो मुझे वो ऑप्शन के टोकन को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे क्या लिखा है, ऑब्जेक्ट का नेम डॉट सब्सक्राइब और अपडेटेड सिंबल। तो पहला सब्सक्राइब मैंने ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड का है, जिसका जो भी टोकन हो twenty six thousand Nifty bank Nifty. फिर मैंने ये बैंक निफ्टी का एक टोकन सब्सक्राइब किया है और मैंने यहाँ पे सिंपली ये वाइल लूप लिखा है, सो वो कंटिन्यूस घूमता रहेगा अब जब तक थ्री थर्टी नहीं होगा तब तक। ओके, अब इसको मैं एक बार रन करता हूँ, फिर आपको मैं स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूँगा। आप यहाँ पे आ, ये हमारा लॉगिन सेशन हो गया। ओके, और यहाँ पे आप देख सकते हो, अब ये देखो T K and T F, okay, twenty six thousand के वो पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है। और उसके बाद जो जो क्वांटिटी चेंज हो रही है वो क्वांटिटी वो वो थिंग्स यहाँ पे वो प्रिंट कर रहा है। P C F T, F T मतलब कि टाइम स्टैम्प है, ओके, और ये आपकी लास्ट ट्रेडेड प्राइस है, ओके। और यहाँ पे आप देख सकते हो अभी वो पूरा ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड एक ही मैंने सिंबल को सब्सक्राइब किया है, दूसरा सिंबल अभी तक सब्सक्राइब नहीं हुआ है। ओके, सो मैंने यहाँ पे क्या किया, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड को मैंने सब्सक्राइब किया है। अब रन टाइम पे हम लेट्स सी एक सब सिंबल को सब्सक्राइब करते हैं, अभी ये सिंबल सब्सक्राइब नहीं हो रहा है, तो हम क्या करते हैं, इसको यहाँ पे कमेंट कर देता हूँ, ठीक है। और मैं ये सिंबल यहाँ से थर्टीन है, ठीक है, एक और सिंबल मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, क्योंकि क्या कर रहे हो कि आप यहाँ पे एक इम्पोर्टेंट आप देख सकते हो, यहाँ पे एक नोटिस है और इंफॉर्मेशन है, आप देख सकते हो।
Please note that only single WebSocket connection is started. Opening a multiple WebSocket connection is not supported by API. ठीक है, सो आप आपका दूसरा अगर दो एल्गोरिथम है, दोनों में अगर आपको सब्सक्राइब करना है तो आप कनेक्शन कर सकते हो। तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, कि आप, आप कैसे आ, उसको आप सॉल्यूशन क्या है, अगर आपको मल्टीपल अल्गो रन करना हो तो आप डेटाबेस में रेडिक्स में स्टोर कर सकते हो, वहाँ से फैच कर सकते हो। अगर आप दो पैरेलल कनेक्शन भी रन करेंगे तो उसका भी हम सॉल्यूशन दे, आ, देखेंगे आगे, आप कर सकते हो, वो भी एग्जीक्यूट कर सकते हो। So let's see the code once again. इसको मैं अभी स्टॉप कर रहा हूँ और इसको हम वापस रन करेंगे। इसको लिए रिस्टार्ट कर रहा हूँ कर्नल को। मैंने यहाँ पे एक और सिंबल सब्सक्राइब किया है, लेट्स सब्सक्राइब को 22 ACC है, आपको पता है, ठीक है, ओके। आ, मैंने अभी ये बैंक निफ्टी का टोकन में सब्सक्राइब नहीं किया, ठीक है। सो मैंने यहाँ पे 26,000 और अपना जो एन एस सी 22 दो में सब्सक्राइब किया है। सो लेट्स सी, आप देख सकते हो यहाँ पे 26,000, ये टोकन 22 उसका रिकॉर्ड है, ठीक है। Volume and depth one base price वो सब यहाँ पे आप देख सकते हो, ओके। सो 22 के डेटा मिल रहे हैं, 26,000 के डेटा हमें मिल रहे हैं, ओके। ओके, नाउ हम क्या एक और हम एक एक और चीज़ देखते हैं। यहाँ पे आप सिंपली रिस्टार्ट, अब मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो, मैंने ये क्या किया कि कंटिन्यूस किसी टोकन में मैं सब्सक्राइब कर रहा हूँ। तो इसको मैंने यहाँ पे रिमूव कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे भी वापस मैं इसको रिमूव कर रहा हूँ। पहले हम क्या करेंगे, सिर्फ बैंक निफ्टी में सब्सक्राइब करेंगे और उसके बाद मैंने यहाँ पे दो टोकन, दो और 22 और 13, ओके, मैंने दो सिंबल लिए, उसमें मैंने सब्सक्राइब किया है, ओके। सो लेट्स सी, अब इसको एक बार रन करते हैं वापस और क्या प्रॉब्लम आता है हम देखते हैं। चलो, ओके, सो आप यहाँ पे देख सकते हो ये क्विकली यहाँ पे प्रिंट कर रहा है, मैंने टाइम डिले नहीं दिया, बट यहाँ पे देखो आप बैंक निफ्टी का जो पहले हमने सब्सक्राइब किया था उसकी वैल्यू यहाँ पे हमें नहीं मिल रही, सिर्फ हमें दो टोकन दिख रहे हैं, 13 और 22, 22 और 13। आप यहाँ पे जो कर्सर है आप यहाँ पे देख सकते हो 13 22 13 22, 2600 आ ही नहीं रहा, 26,000 आ ही नहीं रहा। यहाँ पे देख सकते हो, एक बार आया, दो बार, ओके यहाँ पे आ रहा है लास्ट में, ओके लेटली सब्सक्राइब किया है। बट सो मेनी टाइम्स क्या होता है कि ये सब्सक्राइब जो ओल्ड टोकन होता है वो सब्सक्राइब, वो क्या होता है सब्सक्राइब वापस नहीं होता जब भी हम रन टाइम पे न्यू टोकन ऐड करते हैं। सो मैनी टाइम्स वेब सॉकेट में हम ये प्रॉब्लम फेस करते हैं कि जो प्रीवियस टोकन होगा होते हैं वो सब्सक्राइब नहीं है। तो उसका एक और सॉल्यूशन है कि आप उसका लिस्ट मेंटेन करो।
उसका एक और सॉल्यूशन है कि आप उसका टोकन का लिस्ट मेंटेन करो और उसमें आप सब्सक्राइब हो। जैसे कि यहाँ पे मैं लिखूंगा एनएससी, ठीक है। कुछ देर देर के बाद अगर यहाँ पे टोकन हमें तीन टोकन में सब्सक्राइब करना है तो मैं वापस वो पूरा लिस्ट यहाँ पे सब्सक्राइब कर दूंगा। ओके, मैंने क्योंकि मैनी टाइम्स मैंने ये प्रॉब्लम फेस किया है कि जो ओल्ड टोकन होते हैं जो हमने सब्सक्राइब किए वो अपडेटेड लाइव फील्ड में हमें फीड में वैल्यू नहीं मिलती, ठीक है। सो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीनों को वापस सब्सक्राइब कर सकते हैं ऐसे रन टाइम पे, ठीक है। सो ये फंक्शन को हम एक ही बार कॉल करेंगे। अगर आपके इनिशियल फाइव सिंबल है तो फाइव सिंबल के साथ आप कॉल कर सकते हो, ठीक है। बट उसके बाद अगर आप अपडेट कर रहे हो तो वो फाइव सिंबल प्लस आपका न्यू सिंबल जो आएगा उसके साथ आप अप, आप अपलोड कर सकते हो, मीन सब्सक्राइब कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो twenty six thousand, twenty two and thirteen. So ये प्रॉब्लम मैनी टाइम्स आप फेस करोगे कि भाई एपीआई में एरर आ रही है, वो सिंटेक्स वो एलटीपी डेटा आपको Web Socket में नहीं मिलेगा। तो बेहतर सॉल्यूशन ये है कि एट ए टाइम अगर आपको पांच सिंबल चाहिए स्टार्टिंग में, वो पांच सिंबल को आप लिस्ट से आप सब्सक्राइब कर सकते हो। फिर रन टाइम पे आप ओल्ड फाइव जो सिंबल है प्लस आपके जितने भी न्यू सिंबल है उसके साथ आप सब्सक्राइब करोगे। ओके, सो कहीं पे अगर एपीआई में कहीं पे प्रॉब्लम आ रहा है तो वो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। सो ये मेरा हैंडलिंग मैकेनिज्म है। आप अपने हिसाब से भी वो डेटा के साथ आप Web Socket को आप कैसे हैंडल कर सकते हो वो आप देख सकते हो अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग।